राधे राधे एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, आज के वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ आप अपने घर पर बहुत सरल तरीके से किस प्रकार भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। तो देखिए, हम सभी का मन करता है कि किसी अच्छे दिन जो है ना हम भगवान शिव का अभिषेक करें अपने घर पर। तो बिल्कुल सरल तरीका इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, क्योंकि आज मेरे घर पर भी भगवान शिव का अभिषेक हो रहा है और हम किस तरह से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं अपने घर पर। आप चाहें तो मिट्टी की मूर्ति भी यहाँ पर बना सकते हैं, लेकिन हमने आज मिट्टी की मूर्ति नहीं बनाई है। हम हमारे घर के मंदिर में जो भगवान नर्मदेश्वर हैं, हम उन्हीं की उनका ही यहाँ पर अभिषेक कर रहे हैं। आपके घर के मंदिर में जो भी भगवान शिव की मूर्ति है या शिवलिंग है, आप उनका इस तरह से अभिषेक आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, घी का दीपक आप ज़रूर जला लें। हम जहाँ पर अभिषेक कर रहे हैं हमने वहाँ पर घी का दीपक नहीं जलाया है, क्योंकि खिड़ सामने जो है ना बहुत बड़ी खिड़की है, तो वहाँ से बहुत तेज़ हवा आती है, तो दीपक जो है ना बुझ सकता है, इसीलिए हमने मंदिर में दीपक को प्रज्वलित कर लिया है। तो सबसे पहले आप भगवान का मन में ध्यान ज़रूर करें। अपने सीधे हाथ में थोड़े से चावल और पुष्प ले लें और सबसे पहले गणेश जी का ध्यान, गौरी गणेश का आपको ध्यान करना है। उसके बाद भगवान शिव का आप ध्यान करें और ध्यान करने के बाद पुष्प और चावल भगवान शिव पर इस तरह से अर्पित कर दें। इसके बाद कराना है आपको भगवान को स्नान। तो सबसे पहले आप भगवान को शुद्ध जल से स्नान करवाएंगे। तो यहाँ पर आप शुद्ध जल में थोड़ा सा गंगा जल आप ज़रूर मिला लें। तो देखिए, हमने यहाँ पर गंगा जल जल में मिला लिया है। तो सबसे पहले आप भगवान शिव को स्नान कराएं शुद्ध जल से। तो मेरा बेटा जो है ना सबसे पहले भगवान शिव को स्नान कराएगा। उसके बाद यहाँ पर हम पांचों चीज़ों से भगवान को स्नान कराएंगे। कच्चा दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, ये पांचों चीज़ अलग अलग करके हम भगवान पर अर्पित करेंगे। अगर सही तरीका देखा जाए ना तो इसी तरह से भगवान शिव का जो स्नान है ना इसी तरह से किया जाता है। तो पांचों चीज़ें अलग अलग तरह से चढ़ाई जाती हैं। जैसे कि देखिए, सबसे पहले हमने कच्चा दूध चढ़ाया था, उसके बाद शुद्ध जल से स्नान करवा दिया, फिर उसके बाद हमने दही से स्नान करवाया है, फिर हम शुद्ध जल से स्नान कराएंगे, फिर शक्कर से, घी से, शहद से, पांचों चीज़ों आपको पांचों चीज़ें जो है ना अलग अलग आपको भगवान शिव को चढ़ाना है। तो अभिषेक करने का जो सही तरीका है वो यही है। हम अगर अपने घर पर अभिषेक करते हैं ना तो आपको इसी तरह से घर पर अभिषेक करना चाहिए। तो।
पांचों चीज़ों से अलग अलग अभिषेक करने के बाद पांचों चीज़ों को साथ में मिलाकर पंचामृत से हम अभिषेक करेंगे। तो पहले सारी अलग अलग चीज़ों से स्नान करवाना है, फिर आपको पंचामृत से स्नान करवाना है और फिर आपको शुद्ध जल से स्नान करवाना है। इसके गंधोदक स्नान करवाएंगे। तो गंधोदक स्नान के लिए आपको थोड़ा सा जल लेना है, उसमें आपको चंदन पाउडर घोल कर और इससे भगवान शिव को स्नान करवाना है। तो ये स्नान भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। भगवान शिव को अलग अलग चीज़ों से स्नान करवाया जाता है। तो ये सारी चीज़ों का आप विशेष ध्यान रखें, सारी चीज़ों से अलग अलग भगवान शिव को स्नान करवाएँ। इसके बाद देखिए मैंने थोड़ा सा दूध ले लिया है, दूध में मिलाई है यहाँ पर भांग और इस भांग से हम भगवान शिव को अभिषेक करवाएंगे। तो ये सारी चीज़ों से आप भगवान शिव का अभिषेक ज़रूर कराएं। तो देखिए हमने यहाँ यहाँ पर भांग से भी भगवान शिव को स्नान करवा दिया है और सारे स्नान को अलग अलग कराने के बाद आपको शुद्ध जल से स्नान देखिए ज़रूर करवाना है। अगर मैं यहाँ पर बता नहीं पा रही हूँ क्योंकि वीडियो जो है ना हर चीज़ डिटेल में बताऊँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो एक शॉर्टकट तरीके में आपको यहाँ पर बताने की जो है ना मैं कोशिश करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए भांग से स्नान करवाने के बाद हमने यहाँ पर शुद्ध जल से भगवान को स्नान करवा दिया है। इसके बाद जो है ना हम यहाँ पर करवा रहे हैं मौसमी के जूस से अभिषेक। तो यहाँ पर हमने ताज़ा मौसमी का जूस घर में निकाला निकाला है। आप चाहे तो मार्केट से भी ला सकते हैं, आपकी जैसी सुविधा हो आप उस हिसाब से कर लें। और मौसमी के जूस से अभिषेक करने से हृदय संबंधी जितने भी रोग होते हैं, रोगों को ये बहुत जल्दी शांत करता है। अगर किसी को किसी तरह की बीमारी है ना तो आप मौसमी के जूस से अभिषेक कीजिए, आपके घर में बीमारी से संबंधित अगर कोई परेशानी चल रही है तो वो बहुत जल्दी जो है ना शांत हो जाएगी। तो ये बहुत बढ़िया उपचार है। तो आप इस तरह से मौसमी का जूस से अभिषेक कर सकते हैं। हमने अलग बर्तन में इसलिए किया है क्योंकि बाद में ना इस मौसमी के जूस को हम प्रसाद के रूप में किसी को भी बांट सकते हैं। अगर हम उसी में जल में स्नान करवा देते ना तो पूरा जो है ना पीने योग्य तो देखिए रहता नहीं है इतना सारे, क्योंकि उसमें दूध दही सब कुछ मिल जाता है, तो उसे सिर्फ पेड़ में ही हमें डालना होता है। तो अलग बर्तन में करवा लिया है ताकि इसे कोई भी इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सके। तो नमः शिवाय का जप आप ज़रूर करें भगवान को स्नान करवाते समय। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर शुद्ध जल से स्नान करवा दिया है। तो यहाँ पर शुद्ध जल से स्नान करवाने के बाद हम यहाँ पर भगवान का करेंगे सूक्ष्म पूजन। तो सूक्ष्म पूजन कैसे किया जाता है, चंदन और चावल चढ़ा दीजिए आप, बेलपत्र चढ़ा दीजिए और सूक्ष्म पूजन करने के बाद किया जाएगा भगवान शिव का अभिषेक। तो अभिषेक कैसे किया जाता है, हमने यहाँ पर दूध ले लिया है। दूध में देखिए इतना सारा दूध तो हर किसी के पास उपलब्ध नहीं होता क्योंकि हम यहाँ पर रुद्री से अभिषेक करें। अगर आपके पास इतना दूध उपलब्ध है तो पूरा दूध से ही आप गाय के दूध से भगवान का शिव का जो है ना रुद्री से अभिषेक कीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपके पास पर्याप्त दूध नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा जल मिला लीजिए।
और फिर रुद्री से आप अभिषेक कर सकते हैं। अगर आपको रुद्री नहीं आती तो आप नमः शिवाय का जप करते हुए भी भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। और हम यहाँ पर जो है ना इस तरह की सुरंगी बोला जाता है, इससे अभिषेक कर रहे हैं। इसे गौ मुख भी बोलते, बोल सकते हैं आप, क्योंकि नीचे जो है ना गौ का मुख बना रहता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप लोटे में जो है ना जल भर लें और उससे एक धार लगाते हुए भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। तो हम तो यहाँ पर देखिए रुद्री से अभिषेक कर रहे हैं, क्योंकि रुद्री से अभिषेक करना बहुत अच्छा माना जाता है। और देखिए भाव की पूजा का देखिए विशेष महत्व रहता है। तो भाव अगर आपके मन के अंदर है ना तो आप नमः शिवाय के जप से भी अगर भगवान शिव का अभिषेक करेंगे तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो देखिए यहाँ पर जो है ना अभिषेक हो चुका है। इसके बाद जो है ना भगवान शिव के ऊपर तर्पण किया जाता है अपने पितरों के नाम का। तो यहाँ पर पंडित जी जो है ना अपने पितरों के नाम का यहाँ पर तर्पण कर रहे हैं। तो यहाँ पर दूध लिया हुआ है उन्होंने एक ग्लास में। चांदी जो है ना पितरों को अति प्रिय है, तो पितरों के लिए जो भी हम पूजा पाठ करते हैं उसमें चांदी के बर्तनों का यूज़ करना अति आवश्यक है। इसीलिए हमने यहाँ पर चांदी का गिलास और चम्मच यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और इस तरह से भगवान शिव पर हम पितरों के नाम का यहाँ पर तर्पण कर रहे हैं। तो तर्पण का देखिए अलग मंत्र वगैरह रहते हैं, अगर हो सकेगा तो डिस्क्रिप्शन में देने की पूरी कोशिश करूँगी, क्योंकि थोड़े से बड़े रहते हैं तो लिखने में जो है ना दिक्कत होती है उन्हें। अगर हो सका तो पक्का लिखूँगी। और इसके बाद देखिए यहाँ पर शुद्ध जल से जो है ना स्नान करा दिया है। इसके बाद किया जाएगा भगवान शिव का श्रृंगार। तो चलिए करते हैं श्रृंगार भगवान शिव का। तो चलिए दूसरे बर्तन में जो है ना हम शिवलिंग की मूर्ति को बाहर निकाल लेंगे। अगर आप मिट्टी के शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं तो उन्हें एक जगह से दूसरी जगह निकाला नहीं जाता, तो इस चीज़ का आप याद रखें अगर आप मिट्टी के शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं। वैसे तो देखिए मैंने कईयों वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किए हैं, क्योंकि सावन के महीने में भी मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए थे मिट्टी के शिवलिंग से से संबंधित, तो आप लोग इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। तो देखिए हमने दूसरे बर्तन में जो है ना भगवान शिव को स्थापित कर लिया है। और किसी ने मुझसे कहा था कि बेलपत्र का आसन नहीं दिया जाता, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, भगवान शिव को बेलपत्र का ही आसन दिया जाता है। और ये जो चीज़ है ना हमने कई जगह पढ़ी है, इसीलिए हम आप सबके साथ ये सारी चीज़ें शेयर करते हैं। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर इत्र लगा दिया है और भगवान शिव को लगा रहे हैं हम यहाँ पर त्रिपुंड। तो अपने बच्चों से जो है ना पूजा आप ज़रूर करवाइए, क्योंकि ऐसा करते करते ना बच्चे बहुत अच्छे से अपनी जो संस्कृति है ना उसे सीख जाते हैं। और पूजा पाठ करने से मैं ये नहीं कहूँगी कि हमें बहुत कुछ प्राप्त होता है, वो हमारा प्रारब्ध है, हमारा भाग्य है कि हमें अगर कुछ चीज़ प्राप्त होनी होती है तो वो हो जाती है। लेकिन पूजा पाठ करने से जो है ना मन बहुत शांत रहता है और गलत रास्ते पर इंसान नहीं भटकता। ये दो चीज़ ज़रूर होती हैं जीवन में, ये मैं आपको पूरी कॉन्फिडेंट के साथ कह सकती हूँ कि अगर ये, अगर आप पूजा पाठ करते हैं, एक तो आपका मन नहीं भटकेगा, दूसरी बात आप गलत रास्ते पर कभी भी नहीं चलेंगे अगर आप पूजा पाठ करते हैं। इसके बाद देखिए भगवान पर हमने फूल अर्पित कर दिए हैं, धतूरे के <laughs> गटा, अकौआ के फूल, जो भी सब कुछ चढ़ता है ना भगवान के ऊपर, हम सब कुछ यहाँ पर चढ़ा देंगे। और बेलपत्र देखिए हमेशा इस तरह से चढ़ाए जाते हैं, उल्टा करके हमेशा बेलपत्र चढ़ाया जाता है। और बेल बेलपत्र के ऊपर आप अपनी मनोकामना भी लिख सकते हैं, जो भी आपके मन में इच्छा है, कोई मन आप।
किसी चीज़ को पाने के कोई इच्छुक हैं तो आप बेलपत्र के ऊपर अपनी मनोकामना लिख दीजिए, बहुत जल्दी जो है ना वो पूरी हो जाती है। भगवान शिव को देखिए चौकी पर कर दिया है हमने विराजमान। आप चाहें चौकी पर कपड़ा भी बिछा सकते हैं, हमने यहाँ पर नहीं बिछाया है क्योंकि हमने बेलपत्र का यहाँ पर आसन दिया है भगवान को। आप चाहें तो बिछा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद हमने फूल चढ़ा दिए हैं, फल चढ़ा दिए हैं, मिठाई भी चढ़ा दी है। और हाँ, दक्षिणा आप चढ़ाना बिल्कुल ना भूलें। अगर किसी चीज़ में कोई कमी पेशी देखिए रह ही जाती है, कुछ चीज़ें जो है ना हमारे दिमाग से कभी कभी निकल जाती हैं, तो आप दक्षिणा आप ज़रूर चढ़ा दें। दक्षिणा चढ़ाने से जो है ना चीज़ों की कमी पेशी अगर रह जाती है गलती से तो उसकी जो है ना पूर्ति हो जाती है। आरती करने के बाद कर रहे हैं हम यहाँ पर पुष्पांजलि। और इस तरह से देखिए आप सरल विधि से अपने घर पर अभिषेक कर सकते हैं। अभिषेक आप कभी भी कर सकते हैं। अभिषेक करने से पितरों को बहुत ज़्यादा शांति मिलती है और आपके घर में जो है ना सुख शांति होती है। और पूजा करना हमेशा अच्छा ही होता है, उसका जो है ना फल हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। आपका मन जो है ना हमेशा शांत रहता है और गलत रास्ते पर आप कभी नहीं भटकते। मैं ये नहीं कहती कि पूजा करने से आपके यहाँ धन की वर्षा होगी, बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि वो आपका प्रारब्ध है, वो आपका कर्म है। और पूजा करने से हमेशा मन शांत रहता है और आप कभी गलत रास्ते पे जो है ना कभी नहीं भटकेंगे। मिलूंगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री राधे मित्रों। और वीडियो जो है ना लंबा हो जाता है आप लोगों से बातें करते करते। जब तक के लिए जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे, ओम नमः शिवाय।